नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Quantum Cyber Star और आज हम आपको लेकर चलने वाले हैं एक ऐसी यात्रा पर जो आधुनिक विज्ञान, इंजीनियरिंग और रफ्तार की पराकाश्था है आज हम बात करेंगे दुनिया के सबसे तेज, सबसे विशाल और सबसे अत्याधुनिक हाई स्पीड, रेल नेटवर्क की, यानी चीन की बुलेट ट्रेन प्रणाली की लेकिन ये सिर्फ ट्रेन नहीं है, ये है एक चलती फिरती प्रयोकशाला एक प्रतीक है राष्ट्रिय आत्मबल का, और एक मिसाल है भविश्य की तकनीक की चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं ये अद्भुत यात्रा भाग एक चीन की हाई स्पीड रेल एटवर्क की नीव जब हम चीन की हाई स्पीड रेल की बात करते हैं, तो ये जानना ज़रूरी है कि इसकी शुरूरात कोई एक दिन में नहीं हुई इसकी नीव रखी गई थी दो हजार दो के दशक की शुरूरात में जब चीन ने तय किया कि वह दुनिया की सबसे बड़ी आबादी के लिए सबसे तेज परिवहन प्रणाली बनाएगा शुरूरात में जापान की शिनकान से इन तकनीक से प्रेरणा ली गई लेकिन फिर चीन ने अपने देश में सैकडों वैज्ञानी को इंजिनियरों और योजना कारों की मदद से अपने खुद के हाई स्पीड ट्रेनों का निर्मान शुरू किया धीरे धीरे चीन ने अपनी तकनीक, अपने इंफ्रास्ट्रक्चर और अपनी ट्रेने विकसित करनी शुरू की और फिर जो हुआ वह इतिहास बन गया भाग दो, नेटवर्क के विशालता चीन का हाई स्पीड रिल नेटवर्क दुनिया का सबसे बड़ा नेटवर्क है ये नेटवर्क पूरे देश में फैला हुआ है उत्तर से दक्षिड, पूरव से पश्चिम तक ये नेटवर्क 40,000 किलोमीटर से भी अधिक लंबा है इसमें सैकडो स्टेशन है दरजोनों बड़े शहर आपस में जुड़े हुए है और ट्रेने ऐसी रफतार से चलती है जो किसी भी आम देश की कलपना से परे है हर दीन लाखों लोग इस नेटवर्क का इस्तेमाल करते है बिना देरी, बिना बाधा और पूरी सुरक्षा के साथ भाग तीन, तकनीक और विज्ञान अब बात करते हैं तकनीक की चीन की हाइस्पीड रेल सिर्फ एक तेज ट्रेन नहीं है यह है चलती फिरती विज्ञान की मिसाल इन ट्रेनों में प्रयोग होता है एरोडाइनामिक डिजाइन जिससे हवा का प्रतिरोध कम हो ब्रेकिंग सिस्टम जो ट्रेन को कुछी सेकेंड्स में रोक सकता है बिना यात्रियों को जटका लगे ओंटोमेटिक सिग्नलिंग और कंट्रोल जिससे इनसानी गलती की संभावना लगभग समाप्त हो जाती है और सबसे बड़ी बात ट्रेने पूरी तरह इलेक्ट्रिक है यानि ये पर्यावरन के लिए भी कम दुकसान दायक है भाग चार रफतार की शक्ती इन ट्रेनों की अधिक्तम स्पीड होती है लगभग 400 किलोमीटर प्रतिगंटा लेकिन हम इसे कहेंगे 400 किलोमीटर प्रतिगंटा यानि कि वह रफतार जो एक कार, एक बस या एक विमान के भी बराबर जा सकती है लेकिन जमीन पर इस स्पीड को हासिल करने के लिए पटरियों को खास डिजाइन किया गया है ट्रेन के पहियों और इंजन में अल्टरा हाई स्पीड कंपोनेंट्स का इस्तेमाल किया गया है और यात्रियों की सुरक्षा के लिए मल्टी लेयर सिस्टम विकसित किये गये है चीन की फूशिंग नामक ट्रेन जो पूरी तरह से स्वदेशी है वह इस तेजी की प्रतिक है भाग पाँच इनोवेशन और स्वदेशी करण चीन ने शुरुवात में विदेशी तक निकली लेकिन बहुत जल्द उन्होंने अपना स्वदेशी डिजाइन और मैनुफेक्चरिंग सिस्टम विकसित किया आज चीन की अधिकतर हाइस्पीड ट्रेने इंजन से लेकर कोच तक सब कुछ चीन में ही बनाया जाता है यही नहीं अब चीन इन ट्रेनों को अन्य देशों को एक्सपोर्ट भी कर रहा है जैसे कि इंडोनेशिया, सर्बिया और अफरिका के कुछ देश यानी चीन ने केवल उपयोग करना नहीं सीखा बलकि निर्माण करना, विस्तार देना और वैश्विक मार्केट में उतरना भी सीख लिया है भाग चह रेल्वे स्टेशन, तकनीक के किले चीन के हाई स्पीड रेल्वे स्टेशन, आधुनिक एरपोर्ट की तरह होते है जिन में मल्टी लेवल प्लेटफॉर्म, आटोमाटिक टिकेटिंग सिस्टम आर्टिफिशल इंटेलिजेंस बेस्ट मॉनिटरिंग और डिजिटल साइन बोर्ट जैसी सुविधाय होती है हर स्टेशन को इस तरह डिजाइन किया गया है कि हजारों यात्रियों को एक साथ कंट्रोल किया जा सके वो भी बिना किसी धक्का मुक्की के भाग साथ भारत को चीन से क्या सीखना चाहिए और कैसे सीखना चाहिए चीन की हाई स्पीड रिल सफलता का राज है साफ विजन, मजबूत इंफ्रास्ट्रक्चर स्वदेशी तकनीक और लगातार नवाचार भारत को भी इन चार स्तंभों पर ध्यान देना होगा और बड़ा सोचे जो भारत को भविष्य की पटरी पर तेजी से दोड़ा सकते है दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो जानकारी पूर्ण और प्रेरणा दायक लगा हो तो मैं आपसे एक छोटी सी मदद की उम्मीद करता हूँ आप मेरी छोटी सी मदद कर सकते हैं एक रुपे की सहायता प्रदान करके UPI ID डिस्क्रिप्शन में है या ये QR कोड स्कैन करके आप मुझे मदद कर सकते हैं अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करना न भूले